हलो दोस्तों आज मैं आपको बचे हुए चावल से मुर्मुरे बनाने के लिए बताऊंगे तो यह देखिए यह हमारा बच गया है चावल इसको इस तरीके से पहले हम अलग-अलग कर लेंगे और इसमें थोड़ा सा स्वाद नमक डालेंगे और फिर हम इसे अपने हाथों से अच्छे से मिला देंगे और मिलाने के बाद यह हमने पॉलेथीन डाल लिया है इस पॉलेथीन पे इसको इस तरीके से फैला देंगे इसे हम पंखे के नीचे ही फैला रहे हैं अगर आप ढूप में चाहें तो सुखा सकते हैं पर बाहर क्या दूल वगेरा लग जाता है इसलिए पंखे में सुखाई पंखे में भी घर्मी के दिनों में अच्छे से सूख जाता है और जब यह सूख जाएगा तो फिर मैं आपको मुर्मुरा बना कर दिखाऊंगी और जो यह गोल गोल इस तरीके से बने हुए हैं जूड़े हैं तूसरे के साथ उन्हें आप ऐसे दीरे दीरे करकर अलग कर लें और इसे अच्छे से सूखने दें अच्छे से दो दीन तक यह अच्छे से सूख जाएंगे उसके बाद हम इसको मुर्मुरे बनाने के लिए इस्तमाल करेंगे अभी यह चावल पूरी तरह से सूख गया है और और मैं एक चीज़ आपको बता दूँ अगर आप इसे ज्यादा लंबे टाइम के लिए रखना चाहते हैं तो दूप कड़क दूप में सुखा कर और एरटाइट डबे में बन करके रख सकते हैं तो मैं इसे तलने के लिए कड़ाई चड़ाकर इसमें तेल डाल कर रखी हूं अभी आपको मैं दिखाती हूं कि यह किस तरीके से मूर्मूरा तयार हो जाएगा इसके लिए हमने दो जाली वाले चन्नी लिए हैं और इसको इस तरीके से चावल को फोड़ दें और और इस तरीके से चान लेगे आपक स्कूल को आपको आपार बहर दितें और दो हूं को कि अई दोड़ा क कि यह जा दो हूं का ए्र एक शर दोड़ा चाली ह। कर दो कर दो कर दो कर दो कि अगर आप इस मूर्मूरे को जाल मूरी बना कर खाना चाहते हैं तो भी खा सकते हैं तो इसके लिए हम जैसे बाजार में टमाटर अद्रक बारिक प्यार बारिक मिर्ची और हमने लिया पुदीना का पत्ता अगर आप चाहें तो धनिया का पत्ता भी डाल सकते हैं और यहां पे चाट मसाला काला नमक प्लेन नमक थोड़ी सी मिर्ची का पाउडर डाल कर अब हम इसे इसमें डाल कर मिला देंगे आप देख सकते हैं कि प्लेट में बिल्कुल तेल नहीं चिपका है जितना की ज्यादा तेल ऐसा लग रहेगा वह इस तरह से नहीं रहता हैं और फिर हम इसे किसी चम्मत से या फिर इस तरह से हाथों से भी मिला सकते हैं और आपका बजार के तरी जैसा नूरा क्यार हो गया और आप इसे अराम से अपने पूरे परिवार के साथ मुर्मुरे का नजा लें धन्यवाद झाली जयाओर इसाले जो एकता बिन से एन धन्यवाद